उधारण 18 विद्यार्थियों ने वायू प्रदूशन कम करने के लिए विद्याले परिसर के अंदर और बाहर पेड़ लगाने के बारे में सोचा यह निर्णा लिया गया कि प्रत्यक कक्षा का प्रत्यक वर्ग सेक्षन अपनी कक्षा के बराबर पेड़ लगाएंगा उधारन के लिए कक्षा एक का एक वर्ग एक पेड लगाएंगा कक्षा दो का एक वर्ग दो पेड लगाएंगा इतियादी और ऐसा कक्षा बारा तक के लिए चलता रहेंगा प्रत्य कक्षा के तीन वर्ग है इस विद्याले के विद्यार्थियों द्वारा लगाए गए कुल पेडों की संख्या कितनी होगी चुकि प्रत्य कक्षा के तीन वर्ग है अधा कक्षा एक, कक्षा एक, कक्षा दो, कक्षा तीन, और अंत में कक्षा बारा अंत में कक्षा बारा द्वारा लगाए गए पेडों की संख्या क्रमश्या होगी एक गुणा तीन, दो गुणा तीन, तीन गुणा तीन, उसी तरह से अंत में बारा गुणा तीन या तीन, छे, नौ और अंत में छत्तिस यह एक समांतर शेणी है, क्योंकि इसमें दो क्रमश्याओ, दो पदो का अंतर तीन है छे में हम तीन को गटाएंगे तो तीन, नौ में छे को गटाएंगे तो तीन तो इस समांतर शेणी का प्रथम पद ए बराबर तीन है सर्व अंतर डी बराबर छे रिण तीन, बराबर तीन है एवं पदो की संख्या, पदो की संख्या, एन बराबर बारा है इसे लिए विद्याले के विद्यार्थियों द्वरा लगाए गए कुल पेड़ो की संख्या, समांतर शेणी के सभी पदो के यूखफल के बराबर होंगी अर्थात विद्यार्थियों के अर्थात विद्याले के विद्यार्थियों द्वारा लगाए गए कुल पेडों की संख्या के लिए हम यहाँ पे समांतर शेणी का योग करेंगे अर्थात विद्यार्थात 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 विद और तीन दन चत्तिस उन्चालीस बराबर छे गुणित उन्चालीस बराबर दोसो जोतिस इसलिए इसलिए विद्याले में विद्याले के विद्यार्थियों द्वारा कुल 234 पेड़ लगाये लगाये गये तो यहां इस उधारण का हल होगा